और यहां पर सबकी नजरें इस ओर चिकी हैं इस एतिहासिक समारोह में अब रशिष्ट अतीथियों का आगमन लगातार जारी दुनिया के सबसे बड़े लोकतंत्र भारत और सबसे बड़े लोकतंत्र के नव निर्वाचित प्रधानमंत्री सबसे बड़ी लोकतंत्रिक प्रक्रिया से गुजर कर लगातार तीसरी बार प्रधानमंत्री के तौर पर शबत लेने के लिए बधार रहे हैं राश्ट्रपती भवन के प्रांगन ने उत्तर प्रतेश के वारण असी से बतौर सांसद दीसरी बार चुंकर आए है देश वासियों का अटूट भरोसा अपार जन समर्थन आत्मियस ने है और पिछले दस वर्षों में नरेंद्र मोदी ने अपने कुशल और बेहतरीन नेत्रितों से ये दिखाया है कि ये देश कैसे प्रगती के पत पर उडान भर रहा है समाज के कमजोर तब के से लेकर हर वर्ग की आकांगशाओं को पूरा करने का काम किया है प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के नेत्रितों में भारत सरकार ने एक बाद फिर नई उम्मीद के साथ शब्दों में अब क्या कहें जो चाह है आप उनका स्वैम अनुभव करें सबका आभार सुईकार करते हुए नवने बाचित पुरान मंत्री श्री नरेंद्र मोदी तीस्वी बार इस देश की बादोर समहलने के लिए तया है The man of the moment, Mr. Narendra Modi who will make history in just a few moments from now as he returns greetings of his colleagues of the cabinet and people who have come here in their thousands to attend this special moment और अब हम सब प्रतीक्षा कर रहे हैं मान्या राष्टपती महोदिया के शुभागमन की कुछी देर में वे यहां आएंगी और शपत गरहन्ट समारो प्रारंब होगा समारो स्थल पर मान्या राश्च्टपती महोदिया के आगमन पर राश्ची गान बजाया जाएगा शपत ग्रहन समारो के समाप्ती पर भी राश्ची गान बजाया जाएगा माने प्रधान मंत्री जी के चहरे पर वही चमक उत्सा उमंग आशा की वो किरण जिसपे 140 करोड देश वासियों की आशाई उमीद टिकी है नए भारत का स्रुजन करने वाले देश को अंतरराश्ची स्थर पर चम चमाते हुए सितारे की तरह अंकित करने वाले मानने प्रधान मंत्री जी कुछी देर में तीसरी बार शपत ग्रहन करेंगे जोरदार तरीके से अभिवादन हो रहा है यहां लविरबाचित प्रधान मंत्री का एक अजब जोश उमंग उत्सा दस हजार से अभिक मेहमान और आगमन देश के माननिये उपराश्ची पती श्वीजगी धंकर और उनकी पत्मी डॉक्टर सुदेश धंकर का सबका अभिवादन स्विकारते हुए और अब वो इंतजार की घड़ियां बहुत करीब आती हुई जब आज का समारोह उस मकाम पर जाएगा जहां प्रधान मंत्री और उनके मंत्री परिशत के सदस्ते शपत लेंगे राष्टपती के सचिव धीरे-धीरे मंच की ओर अग्रसर होते हुए शी राजी राजी श्वर्मा कुछी समय में हमारे बीच राष्टपती महोदया का शुभागमन होगा मानने उपराश्रपती महोदय सभी का अभिवादन स्विकार करते हुए, अपना स्थान ग्रहन करते हुए सब की निगाहें अप्तिकी हुई है, मानने राश्रपती महोदया के शुभागमन की ओर मंच पर विराजमान सभी विशिष्ट अदिथी गण, मानने प्रधान मंत्री जी अपने चिर्क परिचित अंदाज में, आखों में चमक, उत्साह और सभी देशवासियों के उमीदों पर खरा उतरने का एक विश्वास लिये हुए मानने प्रधान मंत्री जी मंच पर विराजमान है, मानने उपराश्रपती महोदया, हम सब प्रतिक्षा कर रहे हैं राश्रपती महोदया के शुभागमन की आपके चेहरे का तेज, आपकी आंतरिक शक्ति का भी दियोतक होता है, इन बातों को सिर्फ कहा ही नहीं, बलकि हम देख भी सकते हैं आज देश के लिए बड़ा ही महतुकून ख्रण, जब नई सरकार का गठन हो रहा है, और कुछी देर में यहां शपत गरंड समारुष शुरू होगा, तो तीसरी बार श्वीन रिंद्र मोदी देश के प्रधान मंत्री के दौर पर शबत लेंगे, लगातार इस समय चर्चा उनकी राजना सिंग जी के साथ, एक लंबी चुनाव प्रक्रिया के बाद, ये वो क्षण जो विजई होने का सुख भी देते हैं, आनंद भी, और साती सात कंधों पर बहुत बड़ी जिम्मेदार ही भी, जन प्रतिनिधियों का जीवन ऐसा ही होता है, और यही हमारी संसद्य प्रणाली की खुबसूरती है, जहां जनता अपने प्रतिनिधियों को चुनती है, और उसके बाद उनसे अपेक्षा रखती है, कि वो उनके सपनों को साकार करें, और उनी सपनों को कैसे साकार किया जाएगा उसका रोड मैप, जैसा कि अभी थोड़ी जिर पहले जसलीन बता रहीं थी, कि रोड मैप, जिसका पूरा विस्तार से जिक्र हुआ, दिनों का ही नहीं, महीनों का ही नहीं, बलकि कुछ वर्षों का रोड मैप, मोदी जी ने तय यार कर रखा है लोगों की अपेक्षाएं उम्मीदें बढ़ती हुई और सब की निगाहें इस समय राष्ट्रवती भवन की सीडियों की ओर मानने राष्ट्रपटी श्रीमती द्रौपदी मुर्मूजी का शुभागमन हो रहा है